ब्रिस्टी की चाय की टपरी में आप सबका स्वागत है।
ठंड की शुरुआत हो गई है, ऐसे में एक चीज़ है ना जो कभी भी मना नहीं की जाती है, वो है चाय। वैसे चाय बनाना सबको आता है। आज मैं आप लोगों के साथ एक masala chai की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, मतलब chai masala, जिसे आप दो महीने तक बना करके रख सकते हैं। और ये इतनी ज़्यादा डिलीशियस लगती है ना, मतलब डिलीशियस बोलना गलत होगा, जिन्हें चाय पसंद है ना उनके लिए ये अमृत के समान है। अगर आपको सर्दी जुकाम होता है ना तो ये आपको उससे भी राहत देगी। तो चलिए बनाते हैं chai masala. तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली है छोटी वाली हरी इलायची और ये मैं ले रही हूँ दो चम्मच, जो खाने वाला चम्मच है ना उसी से मैं यहाँ पर सारी चीज़ें नाप रही हूँ। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो बड़ी इलायची और साथ ही एक चम्मच लौंग। और ये जो काली मिर्च आती है ना वो मैंने लिया है यहाँ पर थ्री बाय फोर चम्मच। सारी चीज़ों का जो रेशियो है ना वो आप परफेक्ट रखिएगा। क्या गज़ब का chai masala बन करके तैयार होगा, मतलब जैसे कि हम रेस्टोरेंट ढाबे में पीते हैं ना बिल्कुल वैसे ही। साथ ही ऐड कर रही हूँ एक बड़ी सी दालचीनी का टुकड़ा, मतलब दो इंच जितना बड़ा होगा। और अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ जायफल, जो कि मैं पूरा नहीं ऐड करूँगी, आधा ही ऐड करेंगे। चाय में इसका बहुत ही माइल्ड सा फ्लेवर आता है ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। सर्दी जुकाम है, ठंड लग रही है तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है उसमें। साथ ही ऐड कर रही हूँ एक चम्मच सौंफ, जो हरी वाली सौंफ आती है ना वो ऐड कीजिएगा। अब यहाँ पर फ्लेम को ऑन करेंगे। जब आप सारे मसाले डाल दीजिएगा ना पैन में उसके बाद ही ऑन कीजिएगा। अगर पहले से ऑन कर देंगे ना तो मसाले जलने लगेंगे। और अब इसे एकदम लो फ्लेम पर धीरे धीरे भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, एकदम हल्का सा भूनना है। इससे क्या होगा ना, जो मसाले हैं ना वो अपना ऑयल रिलीज़ करेंगे और इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। मसाले जैसे ही भुन जाए दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे और उसे पूरा ठंडा करेंगे। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ तुलसी पत्ता, जो कि चाय में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपको फ्लेवर पसंद है तो ही ऐड कीजिएगा, अगर नहीं पसंद है तो स्किप कर दीजिएगा, लेकिन बहुत ही अच्छा लगता है चाय में ये। और सर्दी ज़ुकाम वगैरह होता है ना तो वो उसमें भी राहत देता है। तुलसी को तब तक के लिए भूनेंगे जब तक कि अच्छे से ड्राई ना हो जाए। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ गुलाब फूल की पंखुड़ियाँ। इससे चाय में एक बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तकरीबन 20 से 25 होंगी और इसे मैंने पहले से ही सुखा लिया था। कभी-कभी हम चाय पीते हैं ना तो लगता है अरे वाह कितनी अच्छी खुशबू आ रही है चाय में से, तो आप इसे ज़रूर से ऐड कीजिएगा अगर आपको खुशबूदार चाय पसंद है तो। अब मैं यहाँ पर एक और मेन इंग्रेडिएंट ऐड कर रही हूँ, वो है सौंठ पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर, अदरक का सूखा पाउडर है ये। ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। आप पहले उसे मिक्सर में चला लें या फिर पाउडर भी मिलता है। ये मैंने घर में मिक्सर में चला लिया है और इसे हम यहाँ पर एक से दो मिनट तक के लिए भुनेंगे। बहुत हल्के आंच में भुनना है सारी चीज़ों को। और जैसे ही इसमें हल्की हल्की खुशबू आने लगे ना, हम तुरंत ही फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे उतार करके साइड में रखेंगे।
और ये जो मसाले हैं ना ठंडे हो गए हैं, तो अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। ध्यान रहे मसालों को आपको गरम-गरम में नहीं पीसना है, नहीं तो जो मसाले पहले से भुने हुए गरम थे वो और भी मिक्सर में जा कर के जल जाएंगे। तो इस बात का आप ख़ास ख्याल रखें एक परफेक्ट chai masala बनाने के लिए या फिर कोई और भी मसाला बनाने के लिए। और ये जो मसाला है ना उसे आप फाइन पीस लें और क्या गज़ब की खुशबू आ रही है, मैं आपको बता नहीं सकती। ढक्कन खोलते ही क्या गज़ब की खुशबू फैल गई पूरे घर में। और ये जो chai masala है ना, आप सिर्फ आधा छोटा, वैसे मैं आगे चाय आपको बना करके दिखाऊंगी। और इसे ना आप किसी अच्छे टाइट ग्लास के जार में डाल दें मसाले को, और इसे आप किसी टिश्यू पेपर से कवर करके रखें या सिंपली कपड़े से कवर करके अच्छे से ढक्कन से टाइट कर दें। ऐसे बिल्कुल भी ना रखें, नहीं तो इसमें जो खुशबू है ना वो उड़ जाएगी और फिर इसका कोई मतलब नहीं रहेगा। इस मसाले को आप दो महीने तक आराम से रख करके इंजॉय कर सकते हैं। इससे ज़्यादा इससे जो खुशबू है ना वो कम हो जाती है। और अब मैं यहाँ पर आपको इसी मसाले से चाय बना करके दिखाती हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा कप पानी ले लिया है। जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड कर देंगे चाय पत्ती। चाय पत्ती एक अच्छी क्वालिटी का लीजिएगा तो चाय अच्छा बन करके तैयार होगा। जैसे ही चाय पत्ती थोड़ी सी उबलने लगेगी हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। जितना मीठा आपको पसंद हो उस हिसाब से आप इसमें चीनी ऐड कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पर तकरीबन डेढ़ चम्मच के करीब चीनी ऐड की है और डेढ़ चम्मच ही चाय पत्ती। अब हम यहाँ पर चाय में एक दो उबाल आने देंगे, उसके बाद इसमें दूध ऐड करेंगे। जितना मैंने पानी लिया था उसका दुगना मैंने यहाँ पर दूध ऐड किया है। दूध की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, जितना मतलब जिस हिसाब से आप चाय पीते हो उस हिसाब से दूध ऐड कीजिएगा। वैसे मैं सच सच बताऊं, मैं बिल्कुल भी चाय लवर नहीं हूँ, मैं बहुत ज़्यादा चाय नहीं पीती हूँ। मतलब तीन चार महीने में एक बार हो जाए तो बहुत बड़ी बात है। लेकिन ये chai masala घर में बना हुआ रहता है ना, तो घर में जब भी कोई मेहमान वगैरह आते हैं या फिर किसी को पीने का मन किया तो आप तुरंत ही झटपट बना करके दे सकते हैं एक बहुत ही अच्छा ऑथेंटिक चाय। अब यहाँ पर चाय थोड़ी देर उबल गया है तो अब मैं लास्ट में इसमें ऐड कर रही हूँ chai masala. दो कप के करीब मैंने यहाँ पर चाय बनाया था, तो इसके हिसाब से मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच chai masala ऐड किया है। तो जो chai masala है ना उसे एकदम लास्ट में ही ऐड कीजिएगा ताकि उसका सारा फ्लेवर चाय में अच्छे से आए। अगर आप पहले ही ऐड कर दीजिएगा ना तो फ्लेवर सारा उड़ जाएगा, तो आप लास्ट में ऐड कीजिएगा और हल्की आंच पर तकरीबन सात से आठ मिनट तक के लिए इस चाय को उबलने दीजिएगा। तभी जैसे कि हम हाईवे में या फिर ढाबे में चाय पीते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही चाय आपका घर में बन करके तैयार होगा। आपको बार-बार अदरक को कूटने की ज़रूरत नहीं है, इलायची को कूटने की ज़रूरत नहीं है। एक ही बार आप मसाला यहाँ पर तैयार कर लें और उससे आप चाय बनाएं। लेकिन ध्यान रहे दो महीने से ज़्यादा आप इस मसाले को स्टोर ना करें, कम ही क्वांटिटी में एक बार में बनाएं और आराम से इंजॉय करें, क्योंकि ज़्यादा टाइम होता है ना फिर उसका फ्लेवर जो है ना वो उड़ जाता है।
तो कैसी लगी आपको ये masala chai की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और जितने भी चाय लवर हैं इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। Bye bye.